जब योगी दे रहे थे Bahraich में bulldozer का ऑर्डर, उत्तराखंड में मुस्लिम बस्ती खाली करने की क्यों उठी मांग? जहां है केदारनाथ, तुंगनाथ और त्रिजुगी नारायण जैसे हिंदुओं के प्रसिद्ध धाम, वहां हो रहा है महापाप। क्या हल्द्वानी के अब्दुल मलिक की तरह chamoli में भी बन रहा था कोई प्लान? खुलासा सुन होंगे हैरान। जब यूपी के Bahraich में आरोपियों के घरों पर नोटिस चस्पा किए जा रहे थे, तब उत्तराखंड के योगी pushkar singh dhami के पास ऐसी फाइल पहुंची जिसे सुनकर हर हिंदू कहने लगा कि ये तो पूरी बस्ती खाली करनी होगी। ये उसी chamoli की बस्ती है जहां के कुछ गांवों में कुछ दिन पहले स्थानीय लोगों ने एक नोटिस लगाया था जिसमें लिखा था कि यहां गैर हिंदुओं और रोहिंग्याओं का आना मना है। वो नोटिस पुलिस ने जैसे तैसे हटवाया, लेकिन उसके बाद इतना बड़ा रहस्य खुलेगा किसी को उम्मीद नहीं थी। और वो रहस्य क्या है उसे समझने के लिए आपको ये पूरी कहानी सुननी होगी। उत्तराखंड की राजधानी देहरादून से 260 किलोमीटर दूर पड़ता है chamoli का खानसर टाउन, जहां एक व्यापारी संगठन ने 15 मुस्लिम परिवारों को अल्टीमेटम दिया है कि 31 दिसंबर तक इलाका खाली कर दें। खानसार मार्केट में एक चेतना रैली निकालने के बाद संगठन ने एक रेजोल्यूशन पास करते हुए कहा कि अगर मुसलमान नहीं माने तो उनके खिलाफ कानूनी एक्शन भी लिया जाएगा। बताया जा रहा है कि इतना ही नहीं, जो शख्स मुसलमानों को किराए पर घर या कोई चीज देगा उस पर भी खामियाजे के तौर पर दस हजार रुपए का जुर्माना ठोक दिया जाएगा। ऐसे में मुसलमान पलायन करने को मजबूर होंगे। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो यह भी तय किया गया है कि कोई भी फेरी वाला खानसर के किसी भी गांव में एंट्री ना कर पाए। अगर कोई फेरी वाला इस इलाके में नजर आए तो उस पर भी दस हजार रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। हालांकि इस बात से मुसलमान परेशान हैं। उनका कहना है कि हम में से कोई भी किसी भी तरह की आपराधिक गतिविधियों में शामिल नहीं है। ऐसे में ये कार्रवाई न सिर्फ आपसी सौहार्द बिगाड़ने वाली है, बल्कि खुद के फायदे के लिए बाजार से हमें बेदखल करने की कोशिश भी है। जबकि व्यापारियों का मानना है कि इस फैसले से मुसलमानों से जुड़ी आए दिन हो रही आपराधिक घटनाएं रुकेंगी। व्यापारियों के इस फैसले के पीछे भड़काऊ नारे वजह बताए जा रहे हैं, जो कि एक रैली में दिए गए थे। इससे पहले धारचूला के व्यापारियों ने भी कुछ ऐसा ही फैसला किया था। कई इलाकों में बाहरी लोगों के घुसने पर पाबंदी भी लगा दी गई। खबर यहां तक है कि जैसे हिमाचल प्रदेश के संजौली में अचानक से मुस्लिमों की संख्या बढ़ी और फिर हिंदू बहन बेटियों की सुरक्षा पर सवाल उठने लगे, मुस्लिम के अवैध निर्माण के हिस्से को कांग्रेस सरकार को ध्वस्त करने का आदेश देना पड़ा। ठीक वैसे ही chamoli के कुछ इलाकों में आपराधिक घटनाओं में एक तबके के आरोपियों की संख्या बढ़ी है, जिससे व्यापारियों में खासा नाराजगी है। कई रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि उत्तराखंड में कई इलाकों में अचानक से मुस्लिमों की संख्या बढ़ने की बात सामने आई है। chamoli से करीब 300 किलोमीटर दूर हल्द्वानी में जो हुआ, वहां अब्दुल मलिक नाम के व्यक्ति ने अवैध कब्जा कर पूरी बस्ती बसाई। पुलिस गई तो पथराव करवा दिया। पुलिस बड़ी मुश्किल से जान बचाकर भागी। उसके बाद अब्दुल समेत उसके कई लोगों को मुश्किल से पकड़ा गया। तब यह भी बात सामने आई थी कि रोहिंग्या और बांग्लादेशियों को फर्जी कार्ड बनाकर बसाया जा रहा है। जो काम असम में हो रहा था वहीं देश के अलग-अलग हिस्सों में किया जा रहा है। सरकारी जमीनों पर अवैध मजार और मदरसे भी बन रहे हैं।
एक ऐसी ही अवैध मजार हरिद्वार में भी बनी थी, जिसे पुलिस ने ध्वस्त करवा दिया और तस्वीरें सामने आई तो लगा कि धामी भी योगी और हिमंता बिस्वा शर्मा की तरह रौद्र रूप में आ चुके हैं, जो देवभूमि की शांति भंग करने वालों पर bulldozer का आदेश दे चुके हैं। और chamoli इसलिए ज्यादा अहम है क्योंकि ये उसी रुद्रप्रयाग जिले में पड़ता है जहां हिंदुओं के कई बड़े धाम केदारनाथ, तुंगनाथ और त्रिजुगी नारायण जैसे मंदिर पड़ते हैं। ऐसे में श्रद्धालुओं की सुरक्षा और सनातन सभ्यता का भी ख्याल सरकार को रखना होगा। अगर व्यापारियों के आरोप सही हैं तो एक्शन होना ही चाहिए और अगर आरोप गलत हैं तो फिर समाज का माहौल बिगाड़ने की कोशिश कौन कर रहा है, ये वहां की पुलिस को देखना पड़ेगा।